Hello friends, welcome to my channel Reena kitchen Hindi. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ नारियल की कढ़ी के पराठे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब और आपने इस तरह से कभी भी नारियल की पराठे नहीं बनाए होंगे। सादा paratha और दाल का paratha तो आपने बहुत बनाया होगा, लेकिन इस तरह से आपने कभी नारियल की कढ़ी के paratha नाम ही पहली बार सुना होगा। तो बनती है बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब paratha, तो एक बार ज़रूर बनाइए। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा बोर नहीं करती हूँ, बनाना शुरू करती हूँ नारियल की कढ़ी के पराठे। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी के लगभग नारियल की कढ़ी ली है। नारियल की कढ़ी बनती है बहुत ही लाजवाब। तो यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ आधा कप सूजी। सूजी ऐड करने के साथ ही थोड़ा सा फ्लेवर देने के लिए मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ बेसन। आधा कप बेसन ऐड करूँगी इसी के साथ, क्योंकि जो बेसन का फ्लेवर होता है बहुत ही लाजवाब लगता है और इससे नारियल की कढ़ी बनती है के पराठे बनते हैं बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट। यहाँ पर आटा ऐड किया मैंने, एक कप आटा ऐड किया है और इसी के साथ थोड़ा सा फ्लेवर देने के लिए मैं यहाँ पे आधा चम्मच जीरा ऐड करने जा रही हूँ। जीरे के साथ ही थोड़ा सा टेस्टी बनाने के साथ मैं यहाँ पर Garam masala ऐड करने जा रही हूँ, चौथाई चम्मच Garam masala और नमक ऐड किया है यहाँ पर चौथाई चम्मच। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा फ्लेवर बनाने के लिए मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ ग्रेटेड पत्ता गोभी। आप कोई भी वेजिटेबल इसमें ऐड कर सकते हैं, कैप्सिकम, गाजर और कोई भी वेजिटेबल आपकी मनपसंद की जो आप पसंद करते हैं वो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और पराठे बनेंगे बहुत ही लाजवाब। क्योंकि जो नारियल की कढ़ी है उसमें नमक और पहले से ही होता है, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर सकते हैं। तो हरे धनिए के बगैर तो कोई भी paratha लगता है अधूरा। तो यहाँ पर मैं ऐड करने जा रही हूँ बिल्कुल बारीक बारीक कटिंग करके हरा धनिया। तो इसको एक बार मिला लेंगे। मिलाने के साथ ही मैं यहाँ पे बनाने जा रही हूँ सॉफ्ट डो और डो दिखेगा कुछ इस तरह से, बिल्कुल सॉफ्ट डो। तो आटे से भी थोड़ा सा हल्का सा सॉफ्ट डो लगाना है और लोई बनानी है बिल्कुल गोल गोल, जिस तरह से रोटी का लोई बनाते हैं उसी तरह से बनाना है। तो लोई भी देखिए बहुत ही सुंदर दिख रही है। तो इसको बेलना है बिल्कुल पतला पतला, आप जितना पतला बेल सकते हैं उतना पतला बना सकते हैं। तो इससे फ्लेवर बनेगा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, क्योंकि जो पतले पतले पराठे बनते हैं उसका तो कहना ही क्या। और इसका जो कॉर्नर है वो इसको बनाना है बहुत ही ज़्यादा पतला।
तो ये paratha बिल्कुल सिकने के लिए तैयार है। तो बिल्कुल सेकने के लिए मैंने यहाँ पे इसको बिल्कुल रेडी कर दिया है। तो अब हम तैयारी करेंगे इसको सेक। तो यहाँ पर देखिए तवा भी गर्म हो चुका है। तो तवे पे गर्म होने के साथ ही मैं इसको सेक लेंगे। तो बिल्कुल मीडियम लो फ्लेम पर इसको सेकना है। और देखिए बिल्कुल पतला बेला, आप जितना पतला बेलेंगे बहुत ही ज़्यादा फ्लेवर आएगा। तो इसको देखिए सेकने के लिए बिल्कुल आँच बिल्कुल मीडियम लो फ्लेम पर रखनी है। और यहाँ पर मैं तेल ऐड करने जा रही हूँ एक चम्मच। और इसको जब तक कि गोल्डन सा कलर नहीं आ जाता पराठे का तब तक बहुत ही ज़्यादा फ्लेवर नहीं आता। तो देखिए जब तक देखिए इसमें थोड़ा सा हल्का सा गोल्डन गोल्डन से चकते भी बनने लगे हैं। तो तेल स्प्रेड कर दिया है, चारों तरफ तेल स्प्रेड कर देंगे। तो स्प्रेड करने के साथ ही इसको दूसरी तरफ भी तेल ऐड कर देंगे और ऐड करने के साथ इसको सेक लेंगे। तो बिल्कुल कम आंच पे सेकेंगे तो पराठे भी जलेंगे नहीं और फ्लेवर बनेगा बहुत ही लाजवाब। देखिए तेल इस तरह से चारों तरफ से कॉर्नर पर हमें स्प्रेड करना है। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल सिक चुके हैं, एक तरफ से भी सिक चुका है और ये देखिए दूसरी तरफ से भी सिक चुका है। तो देखिए सिकने के बाद कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है, लाजवाब, बहुत ही टेस्टी। तो ये तैयार है बिल्कुल नारियल की कढ़ी का paratha. इसको करेंगे हम सर्व सर्विंग प्लेट में। तो दिख रहा है ना बहुत ही लाजवाब, आया ना मुंह में पानी आपके। तो ये paratha बहुत ही दूसरे पराठों से लगता है बहुत ही अलग। तो यहाँ पर देखिए दूसरा paratha भी इसी तरह से मैंने बेल लिया है, तो इसको भी इसी तरह से सेक लेंगे। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हम नारियल की कढ़ी कहाँ से ब-, से recipe देखेंगे और कहाँ से, तो आप ज़्यादा टेंशन नहीं लीजिए। तो नारियल की कढ़ी की recipe आप सर्च कर सकते हैं raj kitchen recip पर जाकर। तो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब recipe शेयर करते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसको दूसरी तरफ से भी सेक लिया है और सेकने के साथ ही इसको जितना तेल के साथ सेकेंगे उतना ही ज़्यादा फ्लेवर देगी। तो वीडियो अच्छा लगे हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। तो मिलती हूँ अगली नेक्स्ट वीडियो recipe में। Bye bye.